हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल har din technical पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। भाइयों चलिए हम आज देखते हैं हम लोग कि तीन हज़ार वोट का जो ड्राइवर बोर्ड था, इसका काफ़ी कमेंट आ चुके थे मेरे पास, तो सोचा आज कंप्लीट कर देते हैं। हालांकि मुझे तीन या चार दिन लगते हैं एक वीडियो बनाने में, तो आज इसका हम देखते हैं। तो एक रिक्वेस्ट है आप लोगों की कि आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप जिस तरह से कमेंट करते हैं, अगर किसी सर्किट की ज़रूरत होती है तो कि आपने ये बना दीजिए बना दीजिए करके या किस तरह से, तो जब सपोर्ट की बारी आती है तब भी आप उतना ही जज्बा दिखाएं तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। मतलब कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर मैं कोई वीडियो बनाता हूँ तो उसकी मुश्किल से बीस या पच्चीस लाइक आ जाएंगे या बीस या पच्चीस कमेंट कर देंगे लोग, उससे काम नहीं चलता भाई। अगर इतना दिल से सपोर्ट नहीं कर सकते तो फिर मुझसे भी यही होता है कि जब टाइम मिलता है तभी बना पाता हूँ, क्योंकि घर परिवार सबके साथ है और समस्याएं सबके साथ चलती हैं। तो चलिए अब आप सपोर्ट करेंगे तो उसी हिसाब से वीडियो की कंटिन्यूटी बनी रहेगी, अगर नहीं सपोर्ट होता है तो फिर यूट्यूब चैनल से कोई बहुत ज़्यादा अच्छी खासी अर्निंग नहीं है, क्योंकि टेक्निकल चैनल्स तो वही भाई देखते हैं जो रिपेयर करते हैं, बाकी नॉर्मल ऑडियंस कोई नहीं आती। यानी यानी कि अब amplifier वर्ल्ड इतना अच्छा चैनल है, मैं देखता हूँ कि उन पे व्यूज़ इतने कम आते हैं, तो लोग बाग नहीं देखना चाहते, क्योंकि मतलब की चीज़ देखी उसके बाद से क्या बताना चाह रहे हैं क्या नहीं, उस अगले वीडियो का कोई मतलब ही नहीं निकलता। यानी कि मैं अगर इसी तीन हज़ार वोट का अगर अभी डाल दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, उसके बाद से अगर यहाँ पे ये वीडियो चला जाए, उसके बाद से अगला कोई वीडियो डालूंगा तो उस पर फिर व्यूज़ ही नहीं आए, क्योंकि आपको देखना ही नहीं है, सिर्फ आपको मतलब का निकल जाएगा वो देखना है कि तीन हज़ार वोट आ गया, चलो देख लो, अपना स्क्रीनशॉट लेके कंप्लीट करो, हटाओ। तो भाई सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है हर किसी को। अगर आपको आप मेरा सपोर्ट नहीं करेंगे तो सीधी सी बात है मैं वीडियो लाना ही बंद कर दूंगा, तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अर्निंग ना होने के चलते चलाने से कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि एक वीडियो पे मैं अगर चार दिन काम करता हूँ तो चार दिन में तो कुछ और काम को भी मैं कर सकता हूँ। चलिए कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। तो यहाँ वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और देखिए यहाँ मैंने कोशिश की है कि रेजिस्टेंस आपको क्लियरली दिख जाए यहाँ पे, तो ये रेजिस्टेंस है, इस तरह से सारा नंबर दिया हुआ है, कलर कोड भी दिया हुआ है, उसी से मैच किया हुआ है। रेजिस्टेंस बनाने में भी मुझे टाइम लग जाता है क्योंकि हर बार रेजिस्टेंस मुझे डिज़ाइन करने पड़ते हैं। तो ये हो गया। चलिए, और बाकी के जो यहाँ ट्रांजिस्टर लग रहे हैं वो मैं आपको डिटेल्स बता देता हूँ इनकी। देखिए चौवन जीरो एक जो कि एक एन पी एन ट्रांजिस्टर है, पचपन इक्यावन पी एन पी ट्रांजिस्टर है, और आगे जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है S C four seven nine three यानी सैंतालीस तिरानवे, ये एन पी एन है, और अठारह सैंतीस जो रहेगा वो पी एन पी टाइप रहेगा। उसके बाद से एम जे ई का जो रहेगा तीन सौ चालीस वो एन पी एन है, और तीन सौ पचास जो रहेगा वो पी एन पी टाइप रहेगा। हालांकि मैं इसलिए ये बता दे रहा हूँ क्योंकि आपको उधर प्रॉब्लम ना हो बोर्ड में, तो N P N P N P वहाँ नहीं बताता हूँ मैं आगे बोर्ड में, यहाँ पे वहाँ सिर्फ आपको नंबर बता दिया जाएगा और कलेक्टर बेस एमीटर इस तरह से बता दिया जाएगा, ठीक है। तो ये कलेक्टर बेस एमीटर तो इन पे सब पे लिखे ही हैं। तो two S C five one nine eight है और इसका जो अल्टरनेट ट्रांजिस्टर होता है वो ऐसे उन्नीस इकतालीस है, ठीक है। तो ये पी एन पी हो गया, वो ऊपर वाला एन पी एन है। और ऐसे ही बावन सौ को हम अच्छी तरह से जानते हैं, भली भांति तरीके से जानता है हर कोई। हालांकि वो बात अलग है कि मार्केट में डुप्लीकेट बहुत मिल रहे हैं आजकल, तो वो समस्याएं भी बनी हुई हैं। तो इसका अल्टरनेट भी उन-, उन्नीस तैंतालीस होता है पी एन पी। तो ये सारे ट्रांजिस्टर हो गए जो यहाँ लगने हैं बोर्ड में, तो आप देख लीजिए इस तरह से। और, अ, पी एफ इसलिए से नहीं बताए गए हैं कि आपको, अ, पी एफ तो वहाँ दिख ही जाता है नंबर, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती उनकी बताने के लिए। तो चलिए आगे देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ दो डुअल रेल हम स्टार्ट कर लेते हैं सप्लाई की। तो देखिए यहाँ, अ, प्लस और माइनस, अ, वन ट्वेंटी वोल्ट सप्लाई है, तो वन ट्वेंटी वोल्ट प्लस की रहेगी और, अ, वन ट्वेंटी वोल्ट माइनस की सप्लाई रहेगी। तो इस तरह से ये सप्लाई 240 वोल्ट हो जाती है मिलके। तो आप इस सर्किट को काम में लेते हुए बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि आप सप्लाई को डायरेक्ट टच ना करें, क्योंकि इलेक्ट्रिक शॉक का बहुत ज़्यादा रिस्क है इसमें, कि डीसी सप्लाई जो 240 बनती है वो ज़्यादा ही डेंजरस है। तो आप ध्यान रखें काम करते टाइम पे, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं, देखिए कलेक्टर के लिए भी इसी पॉइंट से निकल जाता है, यानी कि मेन सप्लाई से या तो यहाँ दें आप कलेक्टर से ला के, या यहाँ से कलेक्टर पे ले जाएं, बात एक ही है। ऐसे नीचे वाला भी सेम वही है, ठीक है। तो चलिए अब हम जीरो वोल्ट यानी कि, अ, ग्राउंड को भी देख लेते हैं। यहाँ ड्रॉ कर दिया जिस तरह से। अब यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे कि दो, अ, डायोड लगे हैं सीरीज़ में और उनके साथ ये one N four zero zero seven रहेंगे, नंबर भी लिख दिया साथ में, और एक छप्पन के की रेजिस्टेंस यहाँ इस तरह से जुड़ी रहती है। अब ये जो अरेंजमेंट किया जा रहा है ये हमारे जो एम जे ई तीन सौ चालीस है तो उसके, अ, बेस पे वोल्टेज ले जाने के लिए अरेंजमेंट किया जाता है। तो आप यहाँ नीचे वाला भी सेम वही रहेगा और दो डायोड यहाँ भी लगे रहेंगे one N four zero zero seven. और यहाँ ट्रांजिस्टर ले लेते हैं हम एम जे ई तीन सौ पचास, इसके बेस को हम डायरेक्ट इस रेजिस्टेंस के टर्मिनल के साथ जोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ इस तरह जुड़ा रहेगा, यानी कि बेस पे वोल्टेज आ जाएगा। अब उसके साथ ही देखिए, अ, हम इसके एमीटर को देखते हैं। तो एमीटर पे जो सप्लाई आएगी उस पर पहले 390 ओम की एक रेजिस्टेंस लगी रहेगी। रेजिस्टेंस का एक सिरा, अ, जो हमारा प्रीसेट रहेगा उससे जुड़ा रहेगा। तो प्रीसेट यहाँ 200 ओम का है ये, और इसका जो एक सिरा रहेगा वो दूसरा वाला मतलब यहाँ से एक से ये जुड़ जाएगा, जो आउट निकल के यहाँ एमीटर पे चला जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ कंप्लीट हो गया इस तरह से। ये प्रीसेट लगाने का, अ, मतलब है कि हम यहाँ से वेरी कर पाएँ इसकी जो वोल्टेज रहेगी उसको, ठीक है। तो अब आप देख लीजिए यहाँ नीचे भी सेम इसी तरह का अरेंजमेंट हम कर देंगे कि इसके बेस पे भी यहाँ छप्पन के की रेजिस्टेंस से हम एक वोल्टेज सप्लाई प्रोवाइड करा देते हैं। तो देखिए यहाँ हो गया, और एमीटर सेम 470 ओम की एक रेजिस्टेंस से सीधे नेगेटिव सप्लाई से जुड़ा हुआ है। अब देखिए यहाँ 470 ओम है और ऊपर 390 ओम है, तो यहाँ वेरिएबल बनाने के लिए 200 ओम का यहाँ पे एक प्रीसेट यूज़ किया गया है। अगर प्रीसेट यूज़ नहीं करते तो 470 ओम की एक रेजिस्टेंस भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन उसमें फिर हमें एडजस्टमेंट का झंझट ख़त्म हो जाता है, एडजस्टमेंट नहीं कर पाते, तो उससे फिर क्या आगे प्रॉब्लम आती आती है, क्योंकि ट्रांजिस्टर हो गई, रेजिस्टेंस हो गई, इनकी वैल्यू कुछ टाइम के बाद शिफ्ट हो ही जाती है, तो फिर वहाँ समस्याएँ आती हैं। इसलिए यहाँ पे ये एक प्रीसेट लगा के अरेंजमेंट इस तरह से बनाया गया है कि अगर कोई हमारी वैल्यू खिसकती भी है तो यहाँ से हम प्रीसेट को एडजस्ट कर लें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पचपन इक्यावन हम ले लेते हैं दो, और नीचे चौवन जीरो एक इस तरह से ले लेते हैं, ठीक है। तो इनके बेस कलेक्टर एमीटर आपको पता चलता रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ कलेक्टर बेस एमीटर इस तरह से लिख दिया है, तो आपको समझ आता रहेगा कि पहली पिन हमारी कलेक्टर है, फिर बेस है, फिर एमीटर है, तो इसी शेप में हमने यहाँ ड्रॉ किए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पॉजिटिव के कलेक्टर से, पॉजिटिव साइड के कलेक्टर से आउट लेते हैं एम जी तीन सौ पचास से, और जो कि चौवन जीरो एक के एमीटर से चले जाएंगे, लेकिन इस पर एक दस ओम की रेजिस्टेंस लगी रहेगी, टेन ओम की, और उसके बाद यहाँ हमारे सीधे एमीटर से ये सिरे जुड़े रहेंगे। अब एमीटर से हो गया, उसके साथ ही हम क्या करेंगे कि यहाँ पे एक टू के सेवन की एक रेजिस्टेंस लगी रहेगी और ये नेगेटिव सप्लाई से डायरेक्ट कनेक्ट होती है चौवन जीरो एक की, और दूसरे वाले की भी सेम ऐसा ही है, यहाँ फोर के सेवन की एक रेजिस्टेंस रहेगी जो कि नेगेटिव सप्लाई से डायरेक्ट जुड़ी रहती है, ठीक है। तो ये अरेंजमेंट हो गया इतना, यानी कि ये ट्रांजिस्टर इसकी सारी पिनें हमारी कंप्लीट हो गई हैं, यहाँ हो गया, इसमें पहुँच गया है यहाँ तक, ठीक है। तो अब ऊपर वाले को भी देख लेते हैं, सेम इसी तरह से वो भी होगा, टेन ओम की रेजिस्टेंस से, और इसके एमीटर जुड़े रहेंगे। तो ये इस तरह से एमीटर हम जोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये जुड़ गए। अब जैसा नीचे वाले का अरेंजमेंट था, ये नेगेटिव सप्लाई से जुड़ा था, तो ऐसे ही ऊपर वाले का अरेंजमेंट है कि इनका कलेक्टर भी हमारा सीधे उसी क्रम में पॉजिटिव सप्लाई से जुड़ जाएगा। देखिए टू के सेवन लगी है, यहाँ भी टू के सेवन लगी है, तो यहाँ फोर के सेवन लगेगी, ठीक है। तो ये भी जाके सीधे कलेक्टर से जुड़ जाती है, ठीक है। तो ये इस तरह से अब कंप्लीट हो गया नीचे वाले का भी, इसकी भी तीन जो सिरे थे हमारे वो कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। तो यानी कि अब इनके लिए जो सप्लाई बननी थी वो बन चुकी है, कलेक्टर पे भी आ चुकी है, एमीटर पे भी आ चुकी है। अब बेस को अगर हम देखें तो कहाँ से कनेक्ट करना है वो देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, बेस को, इस वाले के बेस को और नीचे वाले के बेस को आपस में हमें कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये कनेक्ट कर दिया हमने। उसके बाद देखिए इनपुट हम यहाँ सिग्नल देंगे तो वो कहाँ से कनेक्ट होगा, देखिए इनपुट लाइन आएगी सीधी, और उसके साथ ही एक फाइव के सिक्स की रेजिस्टेंस यहाँ लगी रहेगी, फाइव पॉइंट सिक्स के की रेजिस्टेंस यहाँ जुड़ी रहती है सीरीज़ में। <clears throat> उसके साथ ही एक यहाँ पीएफ लगा रहेगा, पीएफ का नंबर रहेगा 104। तो यहाँ 104 नंबर का पीएफ आपका लगा रहता है और इसके बाद से ये सीधे यहाँ इनके बेस पे जुड़ जाएगा आके। अब बेस पे जुड़ जाता है, उसके साथ ही एक रेजिस्टेंस यहाँ ग्राउंड के साथ भी लगी रहती है। तो देखिए टेन के की एक रेजिस्टेंस में ग्राउंड के साथ में कनेक्ट कर देते हैं। तो ये आपका इनपुट सेक्शन था वो कंप्लीट हो गया है, यानी कि अब हमें इस पर इनपुट सिग्नल देंगे तो वो आगे प्रोसेसिंग के लिए तैयार रहेगा, ठीक है। तो ये यहाँ इस तरह से बन गया है। अब आगे का हम देख लेते हैं। तो देखिए अब क्या होगा कि हम यहाँ एक ट्रांजिस्टर लेते हैं और जिसका नंबर रहेगा अठारह सैंतीस। तो अठारह सैंतीस को हम कनेक्ट कर लेते हैं पहले। तो देखिए इसका जो हमें आउट मिलेगा वो सीधे हमें यहाँ इसके कलेक्टर से मिलेगा और कलेक्टर का जो आउट सीधे है बेस पे चला जाएगा अठारह सैंतीस के पे, ठीक है। तो अठारह सैंतीस का ये हो गया और इसका एमीटर जो रहेगा वो 330 ओम के रेजिस्टेंस वन वॉट से सीधा जुड़ा रहेगा। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से जोड़ देते हैं, ठीक है, ये हो गया। अब सेम अरेंजमेंट नीचे वाले के लिए भी ऐसा ही होगा, लेकिन यहाँ ट्रांजिस्टर नंबर चेंज होगा, फोर सेवन नाइन थ्री है ये। और इसके बेस पे भी देखिए वही सेम हमें जो आउट मिलेगा कलेक्टर से वो मिल गया और इसके बेस पे आ जाता है। एमीटर को हम रेजिस्टेंस लगा के एक 330 ओम की वन वॉट में, देखिए 330 वॉट सॉरी 330 ओम वन वॉट ऊपर लगी है हमारी, तो 330 ओम वन वॉट नीचे भी लगी है, सेम वही कॉन्फ़िगरेशन चलता है। तो यहाँ देख लीजिए आप, ठीक है। तो ये हम यहाँ सीधे नेगेटिव साइड से कनेक्ट कर देते हैं। अब इनके जो कलेक्टर बचते हैं दोनों के, उनका अरेंजमेंट किस तरह से रहेगा वो देख लेते हैं। तो उसके लिए हम पहले एक ट्रांजिस्टर और ले लेते हैं ऊपर 5198, ठीक है। और इसका जो कलेक्टर से आउट मिलेगा हमें वो सीधे बेस पे चला जाएगा इसके पे, ठीक है। और जो इसका एमीटर रहे, सॉरी इसका कलेक्टर जो रहेगा वो हमारा 120 वोल्ट लाइन से सीधी जुड़ा रहता है, ठीक है। तो अब आगे हम देख लेते हैं, नीचे वाला जो ट्रांजिस्टर रहेगा उसको भी हमें सेम इसी तरह से जोड़ना है कि इसका जो कलेक्टर से आउट मिलेगा वो सीधे बेस पे चला जाएगा और इसके कलेक्टर को डायरेक्ट हम यहाँ नेगेटिव सप्लाई से जोड़ देंगे, ठीक है। और अब यहाँ जो बाइसिंग वोल्टेज बनता है हमारा, तो वो किस तरह से हम एडजस्ट करेंगे तो वो देख लेते हैं एक बार। तो ये यहाँ देख लीजिए वायस के लिए 340 जो एम जे ई वाला हमारा ट्रांजिस्टर है जो कि यहाँ लगा हुआ है, सेम वही यहाँ यूज़ किया गया है। तो इसे भी हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ हम पॉजिटिव साइड की जो सप्लाई है वो सीधे कलेक्टर से जुड़ जाएगी और नेगेटिव साइड की सप्लाई जो है वो सीधे एमीटर से जुड़ जाएगी। और इसके साथ ही अभी इसमें अरेंजमेंट और भी है कि एक प्रीसेट लगा रहता है, क्योंकि बाइसिंग हमें सेट करनी पड़ती है, तो उसके लिए यहाँ वन के का एक प्रीसेट लगा रहेगा। और प्रीसेट के कनेक्शन जो होंगे तो देखिए यहाँ हमारी जो ये जो वोल्टेज आएगी यहाँ पे बेस पे, उसी में से एक वन के की रेजिस्टेंस लगी रहेगी और वो सीधे प्रीसेट के एक सिरे से जुड़ जाएगी और दूसरा सिरा जो है हमारा वो नीचे वाले ट्रांजिस्टर के बेस वाले पॉइंट से जुड़ जाएगा, जैसे कि यहाँ जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से ये यहाँ जुड़ जाता है। अब ये प्रीसेट लग गया, अब इस पे ही हमारा बेस कनेक्ट होगा ऊपर की तरफ। तो देखिए यहाँ पे जो भी वोल्टेज बनेगी वो बेस पे जाएगी, बेस के साथ ही यहाँ पे हमारा बाइसिंग एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया इस तरह से। अब वो होता क्या है कि देखिए बाइसिंग के साथ ही हमें क्या करना पड़ेगा, एक कैपेसिटर और यहाँ लगाना पड़ता है, प्लस और माइनस जो सप्लाई है उस पर। तो देखिए यहाँ पे टेन माइक्रोफैराड और ये एक सीधे सीधे यहाँ लग गया है। तो आप 63 वोल्ट या उसके अबव ही यूज़ करें तो ज़्यादा ठीक है इसमें कैपेसिटर जो भी यहाँ यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि बहुत हायर वोल्ट की आपकी यहाँ सप्लाई लगी हुई है। तो आप 63 यूज़ करें तो ज़्यादा सही है, बाकी आप अपने हिसाब से भी लगा सकते हैं जो लोग जानते हैं वो, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके आगे देख लेते हैं। तो देखिए आगे क्या होगा कि एक ट्रांजिस्टर और लगेगा फिर इसमें 5198। देखिए यहाँ एक 5198 पहले से लगा था और अगला एक 5198 और लगेगा और ये सीधे इसके एमीटर से जुड़ जाएगा जाके, ठीक है। और इसका भी सेम उसी की तरह अरेंजमेंट है, तो इसका कलेक्टर भी हमारा पॉजिटिव सप्लाई से जुड़ जाएगा और नीचे सेम वही है कि इसका एक पेयर 1941 का लगेगा, तो यानी कि ये पेयर बनता है ऊपर 5198 और 1941 का, तो एक पेयर इधर है और एक पेयर यहाँ है। तो यहाँ देख लेते हैं, देखिए सीधा इसका भी एमीटर सीधे बेस से कनेक्ट होगा, ठीक है। अब यहाँ क्या है कि अब देखिए यहाँ हमने इस एमीटर के साथ में कोई रेजिस्टेंस नहीं लगाई है, ना इसके साथ में लगी है, सीधे बेस पे आ गया है। तो इस तरह से ये यहाँ काम नहीं करता। तो यहाँ क्या किया गया है कि देखिए यहाँ एक रेजिस्टेंस लगाई गई है 330 ओम वन टू वॉट में, ठीक है। तो ये टू वॉट की है और सीधे ये जाके यहाँ जुड़ती दिख रही होगी आपके बेस से। अब इसी को अगर ध्यान से देखें तो ये हमारे इस एमीटर के साथ जुड़ी हुई है ऐसे करके, और यहाँ आते ही नीचे से एमीटर से यहाँ जुड़ी हुई है। ये बेस पे ना जुड़ के एमीटर से जुड़ी हुई रेजिस्टेंस है और इसके जो आउट है हमें वो सीधे यहाँ मिल जाता है, ठीक है। तो ये इस तरह से यहाँ बना रहेगा इसका अरेंजमेंट। आगे देखते हैं तो आगे में देखिए क्या है कि हम नीचे नेगेटिव सप्लाई कनेक्ट कर देंगे और उसके बाद से देखिए इसका जो आउट मिलेगा हमें वो दूसरे ट्रांजिस्टर के लिए जाएगा, लेकिन उससे पहले क्या होगा कि एक रेजिस्टेंस यहाँ लगी रहेगी 150 ओम की और ये भी टू what में रहेगी। ये दरअसल बेस और एमीटर के बीच में लगी हुई है इस तरह से। तो आप यहाँ इस तरह से देख लें, इसका अरेंजमेंट कुछ इस तरह से है।
और ऐसा ही सेम अरेंजमेंट नीचे वाले के लिए भी किया गया है कि 150 ओम की रेजिस्टेंस टू वॉट में और सीधे ये बेस की लाइन से जुड़ जाएगी। अगर इसे देखा जाए तो ये एमीटर से सीधे एमीटर के लिए जुड़ती है, लेकिन यहाँ बेस के साथ बना हुआ है तो आप कन्फ्यूज़न ना रखें, जैसा यहाँ बताया गया है आप उसी तरह से ड्राइंग में रखें। क्लैरिटी के लिए मैंने इस बार नंबर सारे लिख दिए हैं और रेजिस्टेंस की वैल्यू बता दी है क्योंकि इसमें कोई कमी ना रहे, और मैं क्रॉस चेक करके ही डालूँगा इसे। और आप भी एक बार क्रॉस चेक करके ही काम करें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ही वॉट का बोर्ड है, सप्लाई भी इसमें ज़्यादा है, तो आपको सावधानी बरतने की ज़्यादा ज़रूरत है। एक बार फिर से बता रहा हूँ आपको। तो देखिए यहाँ इस तरह से हो गया। अब उसके बाद से हमारा जो आगे का काम होगा वो फीडबैक यहाँ से शुरू होगा। स्पीकर लाइन आती है, अभी तक नहीं आई थी। ज़्यादातर मैं ये बैंगनी कलर से ही दिखाता हूँ लाइन, स्पीकर लाइन। तो यहाँ फीडबैक की लाइन भी होती है ये। तो देखिए सबसे पहले यहाँ ऊपर हम ले लेते हैं बावन सौ एक और उसको हम कनेक्ट कर देते हैं कलेक्टर को सीधे पॉजिटिव लाइन से, और एक 150 ओम की रेजिस्टेंस सीधे स्पीकर लाइन के साथ लगी रहती है और ये टू what में रहती है, ठीक है। नीचे वाला भी सेम इस तरह से ही रहेगा और उन्नीस तैंतालीस है तो इसका कलेक्टर सीधे नेगेटिव सप्लाई से जुड़ा रहेगा और इसके एमीटर के साथ 150 ओम की एक रेजिस्टेंस टू what में लगी रहेगी, ठीक है। तो ये इस तरह से हो गया। अब इसके साथ ही हमारा यहाँ से क्या होता है, आउट निकल जाता है जो कि बेस प्लस बनता है ऊपर वाला, यानी कि इसके एमीटर से पॉइंट निकलेगा रेजिस्टेंस से पहले ही, तो ये बेस प्लस पे चला जाएगा, यानी कि जो आगे हमारे बावन सौ लगेंगे उनके बेस पे चला जाएगा, और नीचे जो उन्नीस तैंतालीस लगेंगे जो माइनस वाला हमारा बनेगा बेस माइनस, वो इस तरह से यहाँ से आउट मिल जाएगा हमें। तो इस तरह से ये कनेक्शन सारे कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। अब बचता है काम तो सिर्फ फीडबैक वाला। सबसे अहम रोल इसमें फीडबैक का ही है, क्योंकि आवाज़ बनना और बिगड़ना फीडबैक के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो देखिए फीडबैक जितना अच्छा रहेगा सर्किट भी उतना अच्छा ही काम करेगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक रेजिस्टेंस यहाँ लगी रहेगी आपकी टेन के, और उसके साथ सीरीज में एक रेजिस्टेंस टू ट्वेंटी ओम की लगी रहेगी, या फिर कंफ्यूजन है मुझे थोड़ा सा, टू ट्वेंटी ओम है या टू ट्वेंटी के है, वो मुझे यहाँ देखना पड़ेगा एक बार। आ, मैं अभी बताता हूँ आपको। चलिए मैं क्लियर कर दूंगा लास्ट में आपको कि ये टू ट्वेंटी है के है या टू ट्वेंटी ओम है, ठीक है। और उसके साथ ही यहाँ पे एक आ, ये कनेक्शन हमारा सीधे बेस पे चला जाता है और बेस पे जाने के बाद सीधे ऊपर वाले के बेस से कनेक्ट हो जाता है इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ इस तरह से हो गया। अब इसकी मिडल से एक कैपेसिटर लगा रहेगा, तो देखिए मिडल पॉइंट से एक कैपेसिटर लगा रहेगा, इसका प्लस पॉइंट हमारा इधर रहेगा जो कि 220 माइक्रोफैरेड का रहेगा। वोल्ट की बात करें तो 63 वोल्ट आप लगा सकते हैं, और ये सीधे ग्राउंड के साथ में कनेक्ट रहेगा, ठीक है। उसके साथ ही अब यहाँ देखिए 470 माइक्रोफैरेड का एक कैपेसिटर रहेगा और ये एक रेजिस्टेंस है हंड्रेड ओम उसके साथ लगा रहेगा, ठीक है। तो हंड्रेड ओम के साथ सीधे ये फीडबैक लाइन से जुड़ा रहेगा यहाँ पे और उसके साथ एक और कैपेसिटर है जो 220 ओम के रेजिस्टेंस के साथ जुड़ा रहेगा और ये हंड्रेड माइक्रोफैरेड का रहेगा। वोल्ट की बात करें सिक्सटी थ्री वोल्ट आपको बता दिए तो आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से ये पूरा जुड़ जाता है, लेकिन यहाँ अभी फीडबैक इतने से भी फाइनल नहीं होता। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स अगर और सही चाहिए हमें तो उसमें जुड़ा गया है एक और अरेंजमेंट जो तैंतीस के की एक रेजिस्टेंस है और उसके साथ ही एक ट्रिपल थ्री यानी कि तीन सौ तैंतीस नंबर का पीएफ है और ये सीधा हमारा बेस के साथ यहाँ जुड़ जाता है। फीडबैक वाला बेस जो है यहाँ पे गया है और नीचे यहाँ से यहाँ जुड़ा हुआ है। तो देखिए ये यहाँ इस तरह से पूरा कंप्लीट हो जाता है और समस्या आपको नहीं आए क्योंकि थोड़ा सा क्या है कि ये यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ही कॉम्प्लिकेशंस हो गई हैं लाइंस की, तो आपको फीडबैक वाले सिस्टम जो है यहाँ पे तो वो कहीं गड़बड़ ना हो जाए और सर्किट में प्रॉब्लम आ जाए। इससे अच्छा मैं इसे क्या करता हूँ, यहाँ ड्रॉ कर दिया है मैंने उसी सेक्शन को लेके थोड़ा बड़े बड़े में, तो आपको समझ आ जाए कि वही फीडबैक वाली स्पीकर लाइन हमारी यहाँ आई है। और इस तरह से ये देखिए आप क्लियरली क्लियरली देख पाएंगे। तो मैंने यहाँ पे बड़ा सा ड्रॉ कर दिया है इसीलिए कि आपको अच्छे से दिख जाए। तो ये वीडियो था और आप लोग ज़रूर बताएं इसमें कमेंट करके कि आप कहाँ से देख रहे हैं, आपकी दुकान है कहाँ पे है, आप क्या काम करते हैं। तो अगर दुकान है तो किस किस चीज़ का आप काम कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि एस एम पी एस की सीरीज़ मैंने अपने दूसरे channel animation wiring world पे शुरू की है, तो आप उस पर विजिट ज़रूर करें अगर एस एम पी एस का कुछ सीखना है तो। amplifier के लिए आपको इसी चैनल पे रहना पड़ेगा। वीडियो ख़त्म करने से पहले एक बार फीडबैक लाइन को मैं दोबारा से कर लेता हूं क्योंकि मैंने श्योर कर लिया है। तो उसके साथ ही आप देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमारी जो होगी वो सीधे हंड्रेड टेन के की एक रेजिस्टेंस से जुड़ी रहेगी, सॉरी टेन के ही है ये, और उसके साथ ही 220 ओम की एक रेजिस्टेंस जुड़ी रहेगी इसकी सीरीज़ में, और उसके साथ ही ये सीधे <clears throat> हमारे जो बेस होता है दोनों ट्रांजिस्टरों का वहाँ जुड़ी रहती है। तो इस तरह से ये यहाँ पहले एक फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाता है। अब जो कैपेसिटर हमारे यूज़ होंगे तो यहाँ मिडल से एक कैपेसिटर लगा रहेगा जो कि 220 माइक्रोफैराड रहेगा और ये सीधा ग्राउंड के साथ जुड़ा रहता है। इसका दूसरा सिरा नेगेटिव पट्टी इस तरफ है, पॉजिटिव इस तरफ है, और अगला वाला है तो यहाँ नेगेटिव रहेगी, पॉजिटिव इस तरफ रहेगी। ये 470 माइक्रोफैराड का है और ये एक रेजिस्टेंस के साथ सीधे फीडबैक लाइन से जुड़ा रहता है जो कि एक हंड्रेड ओम की रेजिस्टेंस है। आगे है एक 220 ओम की रेजिस्टेंस, इसके साथ एक कैपेसिटर जुड़ा रहेगा। तो पॉजिटिव सिरा हमारा रेजिस्टेंस की तरफ रहेगा, नेगेटिव ऊपर की तरफ रहेगा। ये जो कैपेसिटर रहेगा वो हंड्रेड माइक्रोफैराड का रहेगा और ये सीधे ग्राउंड लाइन से जुड़ जाता है। तो आगे ये स्टेप हमारे कंप्लीट हो गए, लेकिन फ्रीक्वेंसी को एडजस्टमेंट के लिए यानी कि फ्रीक्वेंसी को स्मूथ रखने के लिए यहाँ पे देखिए तैंतीस के की एक रेजिस्टेंस और लगाई गई है और उसके साथ ही एक पीएफ लगा है 333 और ये सीधे जाके हमारा बेस वाली लाइन से सीधे कनेक्ट हो जाता है, यानी कि फ्रीक्वेंसी हमारी इस तरफ से भी यहाँ तक पहुँचती है और ये यहाँ से अरेंजमेंट पूरा बना हुआ ही है। तो दो तरफा यहाँ अरेंजमेंट दिया गया है इस तरह से। तो आपने देख लिया, ये फीडबैक हमारी लाइन भी कंप्लीट यहाँ हो जाती है। तो ये था आज का वीडियो। उम्मीद है आप लोग सपोर्ट करेंगे, लाइक कमेंट कर देंगे और अपना प्लेस बताएंगे कहाँ से आप देख रहे हैं। ठीक है, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपने पूरा वीडियो देखा तो धन्यवाद और तहे दिल से आभारी हूँ कि आप लोग पूरा वीडियो देख रहे हैं। और जो लोग देखते हैं उनका सही है, और जो नहीं देखते तो उन्हें प्रॉब्लम फिर आती ही आती है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।